Hi everyone, it's Prince here. Welcome back to the series of tree again. Uh, थोड़ा गंदा दिख रहा हूँ <laughs> बट यही है जो है। तो आज हम जो सवाल देखेंगे वो है invert binary tree. जीएफजी में ये सवाल आपको mirror tree के नाम से मिलेगा। जो मेरे गिटहब पे जो uh, मैंने लिस्ट बना रहा हूँ उस पर आपको दोनों दोनों का लिंक मिल जाएगा, राइट। और इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको लिंक मिल जाएगा। देखो सवाल क्या कह रहा है, uh, ये हम लोग समझते हैं कि बेसिकली आप सवाल एक बार पढ़ो खुद से, देखो कि सवाल क्या कह रहा है, अटेम्प्ट करो पंद्रह बीस मिनट। देखो ये सवाल इसलिए अच्छा है ना because ये काफ़ी बेसिक सवाल है और बेसिक सवाल हमेशा अच्छे होते हैं because उसमें कुछ ना कुछ बेसिक लग रहा होता है। और ये सवाल आप तभी सीख पाओगे, मैं बताऊंगा तभी सीख पाओगे जब आप खुद से वाकई में अटेम्प्ट करोगे। अगर अटेम्प्ट नहीं करोगे तो फिर यार ये बस एक सॉल्यूशन मिल जाएगा आपको, डेट सेट। मैं प्लीज़ रिकमेंड करूँगा थोड़ा टाइम दे दो, कोई दिक्कत नहीं है, पंद्रह मिनट बीस मिनट बाद वीडियो देखो, आ, लेकिन अटेम्प्ट कर लो एक बार सवाल देख के कि सवाल को मैं कैसे सोच सकता हूँ। तो I hope आपने किया होगा। एंड स्टार्ट करते हैं वीडियो को, uh, मतलब सॉल्यूशन पे जाते हैं, देखते हैं कि उसको अप्रोच कैसे करते हैं और आपकी गलतियाँ क्या रही, मैं भी इस पर भी डिस्कस करूँगा, राइट। बट उससे पहले अगर आप स्टूडेंट है या वर्किंग प्रोफेशनल है और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट फील्ड में जाना चाहते हैं तो अनअकैडमी काफ़ी अच्छा आप लोगों के लिए प्लेटफॉर्म लेके आया है जहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी कि इंटरव्यू में कैसे सवाल पूछे जाते हैं, आप का आर्किटेक्चर क्या होता है बड़ी बड़ी कंपनीज़ का, like Google, Amazon, Zomato, Ola etcetera, trending क्या चीज़ें चल रही हैं एंड आप अपने कोडसेफ के रैंकिंग को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। जो भी हमारे सेशंस के होस्ट है वो खुद टॉप कंपनीज़ में काम कर रहे हैं like Google, Amazon, and they are seven star coders on Codechef and they have a lots of industry experiences. वो आपको इंडस्ट्री एक्सपीरियंस के बारे में बताएंगे, बहुत सारे guest like H R and industry leader से आपको इंटरेक्ट करवाएंगे। We will covering a lot of content that will benefit your career, like opportunity to ask tech H Rs about top twenty questions, interview questions, आप रिक्रूटमेंट प्रोसेस कैसे होता है, आप स्टार्टअप्स एंड एमएनसी में काम कैसे कर सकते हैं, and lots of things. Not only this, you can also participate in mock interviews and learn courses on programming language. ये सारा कुछ आपको ट्रिपल नाइन पर ईयर के लिए मिल रहा है। एंड अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं Hello World, तो आपको ये एट ट्रिपल नाइन में मिलेगा, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलता है। एंड uh, आपके पास वीकली शोज के लाइव कैलेंडर रहेंगे, आप इजीली देख सकते हैं कि संडे को, मंडे को, ट्यूसडे को, ये जैसे कि ट्यूसडे को क्लाउड कंप्यूटिंग है जो आदित्य ले रहे हैं आठ पी एम पे। See, have you wonder like top product based companies में uh, कौन से इंटरव्यू क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एंड आप जानना चाहते हैं लाइक कि Google, Amazon, Netflix, Apple generally जो सवाल होते हैं वो किस पैटर्न के होते हैं, तो ये सारा कुछ आपको लव कुमार के शो में मिलेगा जो टॉप इंटरव्यू क्वेश्चंस के नाम से है। तो आप इस शो को ज्वाइन कर सकते हैं every Monday night at nine P M. And ये शो उनके लिए है लाइक जो कॉलेज स्टूडेंट है looking for job product based companies में, एंड जो वर्किंग प्रोफेशनल्स है जो कंपनी स्विच करना चाहते हैं उनके लिए। सारा कुछ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया रहेगा, आप वहाँ से प्लीज़ चेकआउट करें सारे लिंक्स को। Now back to video.
तो ये रहा सवाल। अब देखो ये सवाल क्या कह रहा है, इन्वर्ट करना है हमें। अब जब इन्वर्ट करना है तो देखो यहाँ पे ना एक mirror की तरह रिजेम्बलेंस है। ये नाइन यहाँ से मिल रहा है, ये सेवन का सेवन यहाँ है, फोर का फोर यहाँ है, राइट, टू का टू यहाँ है, ऐसा हमें फील हो रहा है। तो इसको बेसिकली इसका mirror बनाना है, ये हम लोग को कन्वर्ट करना है। अब देखो हम लोग ना क्या क्या सोचते हैं, हम लोग बहुत सारी चीज़ें सोचते हैं। कैसे, देखो हम लोग सोचते हैं कि क्यों ना हम लोग पहले इसका inorder traversal निकाल लें। अगर मैं इस वाले का inorder traversal की बात करूँ तो क्या आएगा, one two three four now six seven nine, agree. इस वाले का inorder traversal क्या आएगा, इस वाले का आएगा nine seven six four three two one, agree. देखो inorder प्री ऑर्डर आपको निकालने आता है, अगर नहीं आता तो इस सीरीज़ को tree के playlist के सीरीज़ को स्टार्टिंग से देखो, आपकी पूरी tree बहुत अच्छे से कंप्लीट हो जाएगी, राइट। अब देखो इस inorder को अब हम लोग क्या करते हैं, एक ऑर्डर ऐसा कुछ होता नहीं है, पहले हम लोग राइट, नोड और लेफ्ट, ये कोई ऑर्डर होता है क्या? नहीं होता है, बट हम लोग बना सकते हैं। जैसे हम लोग लेफ्ट कॉल करते हैं, नोड कॉल करते हैं, फिर राइट कॉल करते हैं, उसी तरह हम लोग इस ऑर्डर में भी चल सकते हैं। तो इस ऑर्डर में अगर चलेंगे तो देखो क्या आएगा, nine seven six four and what से थ्री टू वन, एग्री, ये आएगा अगर मैं इस ऑर्डर में इसको प्रिंट करूँ। और देखो ये और ये सेम है। हम लोग क्या सोचते हैं ना कि क्यों ना इस सारे एलिमेंट को स्टोर कर लें, मतलब कि inorder कोई ना कोई एक ट्रैवर्सल के फॉर्म में हम लोग स्टोर कर लें एक वेक्टर में। तो लेट सपोज हमने ये लेफ्ट सॉरी राइट नोड और लेफ्ट वाला चलना स्टार्ट किया और हमने इसे स्टोर कर लिया, राइट। स्टोर कहाँ किया, एक वेक्टर में कर लिया। तो ये एलिमेंट आ गया nine seven six four three two one, पक्का, इसमें कोई दिक्कत नहीं। और हम लोग क्या किए, इसको inorder पढ़ना स्टार्ट किया। हमने इसका inorder पढ़ना स्टार्ट किया तो क्या होगा, one two three four six seven nine होगा पक्का। तो सबसे पहले क्या आया, वन। हमने वन को क्या किया, रिप्लेस कर दिया इसके पहले वाले से नाइन। फिर हमने आया टू, टू को रिप्लेस कर दिया सेकंड वाले से सेवन। फिर आया थ्री, थ्री को रिप्लेस कर दिया सिक्स वाले से, ठीक, एंड सो ऑन करते करते फोर थ्री टू वन हम लोग रिप्लेस कर देंगे, जो कि इसकी तरह मैच कर जाएगा। बट ये तरीका गलत है। देखो ये तरीका क्यों गलत है ना, अगर हम मान लो ये कह रहा था वन और टू, इसका अगर मैं नेक्स्ट सवाल पे क्लिक करूँ, लाइक नेक्स्ट पेज पे क्लिक करूँ, ये रहा था वन एंड टू, ये रहता। इसका अगर तुम binary tree कन्वर्ट करो तो क्या होगा, इसका होगा वन एंड टू, ऐसा होगा। जब तुम इसको लिखोगे, जब हम लोग इसे सवाल में देखो फॉर्मेट कैसे दिया रहता है, फॉर्मेट इस तरह का दिया रहता है यहाँ पे, एग्री। जब तुम इसको लिखोगे तो कैसे लिखोगे, इसको अपन लिखेंगे वन एंड टू, बट इसको कैसे लिखेंगे, वन नल एंड टू, ये लिखना पड़ेगा।
हमारे इस वाले केस में, इस वाले मेथड में ये नहीं आ पा रहा था, ये वाला फैक्टर नहीं आ पा रहा था, तो गड़बड़ हो रहा था। हमने कहा कि ऐसा तो काम नहीं चलेगा, तो कुछ और बेटर सोल्यूशन निकालते हैं। देखो कितने लोगों ने ये मेथड सोचा था कि क्यों ना हम सारे एलिमेंट को ट्राइवर्सल वाइज स्टोर कर लें और फिर बाद में उसको रिप्लेस कर दें एक एक करके। सोचा था तो एक बार अटेम्प्ट करके देख लेते कि वाकई में ये चीज़ सही हो रहा था कि नहीं। देखो बहुत बार हम लॉजिक सोच पाते हैं बट कोड नहीं लिख पाते हैं, लेकिन this is the first time for you, हो सकता है तो आपकी प्रैक्टिस ऐसे ही इंप्रूव होगी, राइट। तो आप पहले कुछ सोचो तो उसके बाद फिर उसको तुरंत कोड करने की कोशिश करो, आधा अधूरा कुछ टूटा फूटा कुछ तो कोड करोगे। देखो ये तरीका समझ में आ गया कि ये काम नहीं करेगा पक्का, तो हम लोग क्या सोच सकते हैं। देखो एक जो ये बेस्ट तरीका है जो मुझे लगा कि हाँ ये ऐसा सोचा जा सकता है। हाँ क्या सोचा जा सोचा जा सकता है, हमने उठाया फोर, ठीक, हमने उठाया फोर और फोर के बगल में टू और सेवन, एग्री। हमने बोला कि अब देखो फोर ये है, अगर मान लो रूट, ठीक, तो ये वाला पोर्शन इसका क्या हो गया लेफ्ट, और ये वाला पोर्शन क्या हो गया राइट, ये हो गया लेफ्ट और ये हो गया राइट। हमने बोला हम क्या करेंगे, स्वैप कर देंगे लेफ्ट वाले पोर्शन को और राइट वाले पोर्शन को, ठीक। अब मान लो इस केस में जब हम लोग उसको स्वैप करेंगे तो क्या बनेगा, बनेगा फोर, नौ वाट से सेवन सिक्स नाइन, फिर आएगा टू वन एंड थ्री, पक्का। अब हम लोग आते हैं लेफ्ट पे, इसी तरह सेम ये सेवन को पकड़ के राइट और लेफ्ट वाला स्वैप कर देंगे तो क्या बचेगा, फोर सेवन नाइन सिक्स, और ये वाला as it is two one three. यहाँ पे आएंगे तो दोनों नल है, छोड़ देंगे। यहाँ पे आएंगे इसका लेफ्ट भी नल और राइट भी नल, इसको छोड़ देंगे। फिर आ जाएंगे टू पे, जब टू पे आएंगे तो हम लोग फिर करेंगे स्वैप इसको लेफ्ट और राइट वाले को, तो four seven as it is, nine as it is, six as it is, now आ जाएगा व्हाट से टू थ्री वन, हो गया आंसर। सिंपल था। हमने क्या दिमाग लगाया कि लेफ्ट वाले और राइट वाले चीज़ को स्वैप कर देते हैं, सिंपल, ज़्यादा हम लोग नहीं सोच रहे हैं। हर हर बार जो भी लेफ्ट और अगर देखेंगे उसका रूट का लेफ्ट और राइट है तो हम लोग उसको स्वैप कर देंगे, दैट्स इट, आसान था। अब इसको इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे, अगर मैं इसी चीज़ को इस सवाल में इम्प्लीमेंट करूँ तो कैसे कर सकते हैं, टू पकड़ें, उसका लेफ्ट और राइट क्या किया, स्वैप कर दिया, थ्री एंड वन, ठीक। अब थ्री का भी नल है, राइट का भी नल है, तो रहन तो इसका भी नल नल, तो स्वैप, मतलब नल और नल दोनों साइड अगर नल है, वो चाइल्ड नोड अगर बन रहा है तो स्वैप करके क्या मतलब बनेगा, नल नल आपस में नल ही रहेंगे, तो नो नीड। अब देखो ये चीज़ के साथ मैच कर गया, एग्री? तो सवाल बहुत सिंपल था। अब देखो हम लोग जब भी tree पढ़ते हैं ना तो what we think कि कुछ हैवी सा रिकर्सन लग रहा होगा। देखो सवाल लमसम रिकर्सन से सॉल्व हो जाता है, बट it doesn't mean कि जो सवाल रिकर्सन से सॉल्व हो सकता है वो किसी और चीज़ से नहीं हो सकता, और मेथड से भी हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। जनरली प्रॉब्लम क्या था हमारे साथ, हम लोग जल्दी रिकर्सन समझ नहीं पाते बिकॉज रिकर्सन के लिए थोड़ी मैच्योरिटी चाहिए होती है, मतलब थोड़ा जब प्रैक्टिस करते करते रिकर्सन समझ में आता है। एग्री? सवाल समझ में आ गया, जो अप्रोच था गलत वो समझ में आ गया कि उसमें क्या प्रॉब्लम हो रही थी हमारे पास, और एक अच्छा अप्रोच समझ में आ गया कि हम लोग क्या कर रहे हैं, राइट और लेफ्ट को स्वैप करते चले जाते हैं। बेसिकली हम लोग को क्या करना है ना, रूट रिटर्न करना है। ऐसा नहीं कि हम लोग को सिर्फ आ, वो एलिमेंट प्रिंट करना है या एलिमेंट रिटर्न करना, नहीं, हम लोग को बाकायदा वो tree ही रिटर्न करना है, ठीक, जो इन्वर्ट होने के बाद बनेगा। अगर हमें एलिमेंट रिटर्न करना होता, अगर हमें एलिमेंट रिटर्न करना होता तो हम लोग simple in order, pre order, post order कुछ ना कुछ फॉर्म में रिटर्न कर देते हैं, बट ऐसा है नहीं। एग्री? तो अब हम लोग क्या करते हैं, सुनो इसको देखो, हमने क्या बोला कि हम एक स्टैक बनाते हैं, ठीक, जो कि tree नोड स्टोर कर रहा होगा, इसे ग्रीन कर देते हैं, जो कि tree नोड स्टोर कर रहा होगा एस टी। तो हमने एक स्टैक बनाया एस टी, ठीक, अब उसके अंदर इंसर्ट किया फोर, पक्का पुश कर दिए फोर। अब हम लोग क्या देखें कि जब तक स्टैक एम्प्टी नहीं हो जाता, हम लोग क्या करते हैं, उसका उस रूट का लेफ्ट उठाते हैं और राइट उठाते हैं और उसको स्वैप करते चले जाते हैं, बट उससे पहले लेफ्ट और राइट को पुश कर देंगे एक बार। सो तो अभी क्या स्टैक एम्प्टी है? नहीं। तो हमने क्या किया, नोड नाम के वेरिएबल में पहला वाला जो रूट का एड्रेस है वो ले लिया, जो पहला वाला एलिमेंट है उसका एड्रेस ले लिया, तो फोर का एड्रेस आ गया नोड में। तो नोड में अब क्या है, नोड में है अब थ्री, सॉरी फोर, राइट। तो हमने क्या किया, नोड नाम के वेरिएबल में डाल दिया फोर और ये गया। अब हम लोग इसको पॉप भी कर रहे हैं। अब चेक कर रहे हैं क्या ये नल है, अगर नल होगा तो उसका लेफ्ट और राइट जाने का मतलब ही नहीं बनेगा ना, बिकॉज नल का ना लेफ्ट होगा ना राइट होगा। तो हम लोग चेक करते हैं कहीं ये नल तो नहीं, हाँ भैया नल नहीं है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसका लेफ्ट को पुश करते हैं टू एंड उसका राइट को पुश करते हैं सेवन। एग्री? अब हम लोग क्या किए, इसको पुश कर दिए, इसको पुश कर दिए, अब स्वैप कर देंगे लेफ्ट और राइट के एड्रेसेस को। तो अब हमारे पास स्वैप होने के बाद क्या बना, four seven six nine, now what two and three, sorry one and three, पक्का हमारे पास ये बना। ये था पहला स्टेप। दूसरा स्टेप फिर हम लोग क्या किए, दूसरा स्टेप में टू को हटा दिए। अभी भी भैया देखे कि नहीं एम्प्टी नहीं है, तो इस बार टू को हटाएं तो नोड बराबर क्या आ गया, टू आ गया। अब जब नोड बराबर टू आ गया तो हम लोगों ने क्या चेक किया कि टू कहीं नल तो नहीं, टू का एड्रेस अगर नल होगा तो उसका लेफ्ट और राइट का मतलब नहीं बनेगा। तो नहीं भैया टू का एड्रेस नल नहीं है, तो हम लोग क्या करते हैं उसका लेफ्ट और राइट को पुश करते हैं वन एंड थ्री। तो यहाँ आ गया वन एंड आ गया थ्री।
ठीक। और टू का, अब हम लोग टू को हटा भी देते हैं यहाँ से, जो कि हटा दिए। अब लेफ्ट और राइट को इसको स्वैप कर देंगे, तो इस वाले केस में क्या आ जाएगा, four seven six nine what से टू थ्री एंड वन, पक्का ये समझ में आ गया। फिर इस बार सेवन को हटाएंगे, सेवन को हटाएंगे, उसी तरह फिर पुश कर देंगे सिक्स और नाइन को, तो यहाँ पे थोड़ा समझ लेना सिक्स एंड नाइन, ठीक, और जो कि सेवन हटा दिया इस बार, तो इस बार क्या बना हमारे पास फोर what से, पक्का। फिर क्या आया वन, वन को हटाएं तो वन का जो है वन आया हमारे पास एग्री। अब नोड बराबर आ गया वन। अब यहाँ से एक चीज़ समझो, जब नोड वन आया तो वन का तो इधर भी नल है और इधर भी नल है, ठीक। तो नोड वन है तो क्या नोड वन जो है वो नल के बराबर है? नहीं, तो हम लोग पुश कर देंगे यहाँ पे नल एंड नल, दो बार नल पुश हो गया यहाँ पे, ये चीज़ यहाँ पे कंटिन्यू कर रहा हूँ मैं, ठीक। अब दो बार जब नल पुश हुआ तो अब उसके बाद हम लोग देखेंगे उसको, इसको स्वैप कर देंगे, चलो ठीक है स्वैप कर दिए, कोई दिक्कत नहीं। अब जो है अब इसी तरह करते करते ये तीनों के साथ हो जाएगा, थ्री के साथ भी, सिक्स के साथ भी, नाइन के साथ भी, तो हम लोग यहाँ तक मैं कवर कर गया। अब फिर से उसे मिलेगा नल, जब उसे नल मिलेगा यहाँ पे, क्योंकि एस टी डॉट टॉप कभी ना कभी तो नोड नल के बराबर आएगा, तो हम लोग नल को पॉप कर देंगे और चेक करेंगे क्या वो नल तो नहीं, नल हो नहीं होगा तो हम इसके अंदर घुसेंगे ही नहीं। तो एक एक करके फिर सारा नल भी पॉप हो जाएगा। देखो इसका बेनिफिट कब आएगा ना, अभी तुम लोग सोच रहे हो कि भैया हम क्यों ही नल को पुश कर रहे हैं, हम लोग चेक कर लेते हैं ना कि नल जो है अगर आ रहा होगा तो हम लोग उसको इंसर्ट ही नहीं करेंगे। देखो पॉइंट क्या है ना, मैं अगर यहाँ पे एक चीज़ समझाऊँ, अब देखो अगर मैं इस एग्जाम्पल की बात करूँ तो वन एंड टू, ठीक, हमने क्या किया कि वन को इंसर्ट किया स्टैक में, अब वन क्या नल के बराबर है? नहीं, तो उसका लेफ्ट और राइट को इंसर्ट करेंगे, तो इसका लेफ्ट है टू और उसका राइट है नल, पक्का। और यहाँ पर इसको पॉप कर देंगे और स्वैप कर देंगे लेफ्ट और राइट वाले पार्ट को, यहाँ नोड का लेफ्ट होगा और ये नोड का राइट होगा, मैंने बस समझाने के लिए यहाँ पे किया है। तो इस स्टेप में ये क्या बना, वन नल एंड टू, पक्का, क्योंकि यहाँ तो नल था तो यहाँ पे आ गया टू। अब हम लोग टू को हटाएंगे, ठीक, जब टू को पॉप करेंगे तो क्या टू नल के बराबर है? नहीं, टू नल के बराबर नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे उसका लेफ्ट और राइट को पुश करेंगे स्टैक में। उसका लेफ्ट और राइट क्या है, नल और नल, तो फिर से एक नल और फिर से एक नल, पक्का। और इसके नल को आपस में स्वैप कर देंगे, तो स्वैप करने के बाद फिर यही बनेगा वन नल एंड टू, पक्का। अब इस नल पे आएंगे, ये नल पे आएंगे तो फिर हम लोग चेक करेंगे क्या ये नल नल के बराबर है, हाँ मतलब कि है, तो ये हट चुका होगा, उसी तरह ये हट चुका हट गया होगा, उसी तरह ये हट गया होगा, एंड हेंस ये हमारा आंसर आ गया।
समझ में आया कि ये क्यों हम लोग कर रहे हैं? प्लीज़ एक बार इसको ड्राई रन करो खुद से। कोई भी इसी एग्जाम्पल को, मैंने प्रीवियस एग्जाम्पल लिया, आ, ये वाला एग्जाम्पल को आप क्या करो, एक बार ड्राई रन करो। सच कह रहा हूँ, मज़ा आ जाएगा आपको, एकदम समझ में आ जाएगा क्लियर कट कैसे चीज़ मूव कर रही हो। और प्लीज़ अगर अच्छा लगा वीडियो, मतलब समझ में आ रहा है कि हाँ कैसे मूव कर रहा है, तो प्लीज़ पूछो, मतलब बताओ कि हाँ अच्छा लगा, समझ में आया, ताकि मेरा भी फीडबैक मुझे मिले कि जो मैं बता रहा हूँ समझ में आ रहा है कि नहीं। और नहीं समझ में आ रहा तो ओपनली पूछो कि हाँ नहीं समझ में आया, मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर कर दूँगा, कमेंट में बता दूँगा, कुछ अलग से ट्यूटोरियल दूँगा, कुछ ना कुछ तो करूँगा पक्का। देखो जो लोग बीच में है मैं उनके लिए नहीं कह रहा, जो स्टार्टिंग से playlist को देख रहे हैं मैं उनके लिए कह रहा हूँ, नहीं समझ में आया तो पूछो, बिकॉज बीच में आया तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ आप इस playlist को थोड़ा स्टार्टिंग से देखो ताकि आप चीज़ों को रिलेट कर पाओ, राइट। तो आई होप आपको ये समझ में आया। देखो थोड़ा स्टैक में कन्फ्यूज़न हो रहा था कि ऐसे कैसे हो रहा है, मतलब कि ये चीज़ें कैसे मूव कर रही हैं, तो ड्राई रन करो एक बार, चला के देखो, आपको समझ में आ जाएगा। ये नल भी हम लोग पुश कर रहे हैं, क्यों? बिकॉज बहुत बार ऐसा होता है कि दोनों एलिमेंट नल ना हो, एक एलिमेंट हो इसके पास लाइक दिस, और एक एलिमेंट नल हो, ठीक। तो उस केस में भी इस तरह का चीज़ें हेल्पफुल होती हैं। चलो इसको कोड करके देखते हैं कि ये कैसे काम कर रहा है एंड फिर समझते हैं। तो कोडिंग सिंपल है, सबसे पहले एक स्टैक बनाएंगे, और जो कि स्टैक किस तरह का होगा, एक tree नोड तरह का होगा, राइट। तो एस टी नाम देते हैं, और एस टी को हम लोग क्या करते हैं, S T dot push what से रूट। देखो ऐसा नहीं कि इस सवाल को हम लोग रिकर्सिवली नहीं कर सकते थे, ये रिकर्सिवली तीन लाइन में हो जाएगा, बट समझ में आना मुश्किल है। अब एक बार इसको प्रैक्टिस करो, इसको ड्राई रन करो, मैं रिकर्सिवली बता दूंगा, it doesn't matter at all. देखो यार धीरे धीरे समझ में आती हैं चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें बहुत बार नहीं समझ में आता है। एम्प्टी चेक करेंगे क्या एम्प्टी तो नहीं। एंड प्लीज़ अगर नहीं समझ में आ रहा है तो थोड़ा वीडियो को एक बार फिर देखो ताकि समझ में आए आपको। एंड व्हाट से let suppose tree node node बराबर S T dot top and S T dot pop, उसको फिर एलिमेंट को पॉप भी कर देंगे। If node not equal to null, अगर ये नल के बराबर नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, S T dot push what I से नोड का लेफ्ट पुश कर देंगे and S T dot push node का राइट पुश कर देंगे, एग्री। एंड फिर स्वैप कर देंगे नोड का लेफ्ट एंड नोड का राइट, दैट्स इट। और यहाँ पे रिटर्न कर देंगे रूट। इसको सबमिट करके देखते हैं, यस इट्स सबमिटेड. एंड यही समझा रहा हूँ यार आपको, बहुत रॉकेट साइंस नहीं था, आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। एक बार इसको ड्राई रन करने का आदत डालोगे ना, धीरे धीरे रिकर्सिव अप्रोच भी खुद समझ में आने लगेगा आपको कि अच्छा इसको ऐसे भी कर सकते थे। एक काम करो, क्या करो कि इसको पहले जो हम लोग लेफ्ट को पुश कर रहे हैं, आप क्या करो राइट को पुश करके देखो, देखो कि क्या कुछ चेंजेस आता है क्या। इसी सवाल को करो आज दिन भर, ठीक, अच्छे से लेके एकदम कहते हैं ना, एकदम बाइफर्केट कर दो सवाल को एक एक करके। पहले लेफ्ट राइट को करके देखते हैं, फिर लेफ्ट को करके देखते हैं, देखते हैं क्या आता है। समझ में आया? तो आई होप अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, एंड वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो एंड दोस्तों को ज़रूर शेयर करो, एंड प्लीज़ ट्वेंटी के सब्सक्राइबर जल्दी रीच करवा दो, ये माइल स्टोन पूरा करने में बहुत आप लोगों की मदद लगेगी। एंड अच्छा लगता है कंटेंट तो सपोर्ट दिखाओ, आ, मतलब कि शेयर करके, कमेंट्स करके, लाइक करके। तो अगर आप अभी तक आपने मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज़ ज्वाइन कर लो, वहाँ काफ़ी सारे जॉब के अपडेट्स आते रहते हैं जो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हैं। तो thanks a lot guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में, तब तक के लिए बाय, सायोनारा।